प्राची संध्या काचिदंतर निशायाह प्रज्ञाद रिष्टे रंजन श्रीरपूर्वा पक्त्री वेदान भातुमे वाजिवक्त्रा वागी शाख्या वासुदेवस्यमूर्ति सर्वेभ्या स्वागतम अस्मिन भागे रिचाम त्रैविध्यम इति विशये चर्चाम कु रिचाम त्रैविध्यम प्रतिपाधितं अस्ति रिच्यते स्थूयते अनया इति रिख्षब्दस्य व्युत्पत्ति रिचह लक्षणंच जैमिनी महरिशिना तेशाम रिग यत्रार्थवशेन पादव्यवस्था इति प्रोक्तम यत्र अर्थवशेन पादव्यवस्था भवति तेशाम चंदो पद्धानाम मंत्राणाम नाम रिग इती पूर्वमिमांसकाह। तादरशी नाम रिचाम समूहह एव रिग वेदह। तेशामरिक यत्रार्थवशेन पादव्यवस्था इत्यस्पिन्विषये आचार्यह सायनह अपि वदति पादेन अर्थेन चोपेताह विर्थपध्धा मंत्राह रिचाह इती। रिचाम त्रैविध्यम इती उक्तेसति अत्र केवलम् रिग्वेदस्थ मंत्रानामेव इतिन चिंतनीयम् अपिच वेदे सर्वासामपि रिचाम त्रैविध्यम उक्तम इती विद्वांसह कथयंति अत्र रिग्वेद ग्रहणंतु रुचाम बाहुल्यात इति ज्ञेयं। तरही संपूर्ण वेद वांग्मजे रुचाम त्रयह प्रकाराह संधी इति यास्कमतं अत्रसिद्धं। तद्विशिये अत्र संग्रहेन पश्यामह। रुचाम त्रयविध्यम अत्र इत्थम प्रतिपादितम। तास्त्र विधार रुचह परोक्षक्रताह प्रत्यक्षक्रताह आध्यात्मिक्यस्च इति। ताह रुचह वेदे त्रिविधाह भवन्ति तेचे परोक्षक्रताह प्रत्यक्षक्रताह आध्यात्मिक्यस्च अत्र एक एकम पश्यामह प्रथमम तावत परोक्षक्रताह रचह तत्र परोक्षक्रताह सर्वाभिह नाम विभक्ति भिरियुज्यन्ते प्रथम अपुरुषैस्चाख्या तस्य इती निरुक्तम परोक्षम नाम अप्रत्यक्षम तासु त्रिविधरिक्षु परोक्षक्रताम परिज्ञानम कथम भवती इती अत्र यासका निर्दिशती परोक्षकृतासु रिक्षु स्तूयमान देवतानाम वर्णनम सर्वाभिही अर्थात सप्त विभक्ती भिही तिंगंतेन प्रथमपुरुषयोगेनच यत्रभवती ताह परोक्षकृताहा इती यहाहा अत्र विभक्तेहे एकईकम क्रमशह उदाहरणं अभी प्रदत्तम वर्थतते निरुक्ते महर्शिना यास्केन तत्पष्यामाः प्रथमा विभक्तेहे उदाहरणं इंद्रहा इती इंद्रोदिव इंद्रईशे इती अस्यमंत्रस्य उदाहरणं जुतिया विभक्तेहे पुनस्च त्रितिया विभक्ते हे उदाहरणं। इंद्रेन, रिध्य विभक्ते हे उदाहरणं। चतुर्ती विभक्ते हे उदाहरणं इंद्राय सामगायत इथि पंचमी इंद्रात इथि नेंद्राद्रते पवते धामकिंचन इथि शष्टी विभक्ते हे इंद्रस्य इंद्रस्यनु वीर्यानि प्रबोचम इथि अस्यापी उदाहरणं इत्थम प्रदत्तम, इत्थम स्थिते इदानीम परत्यक्षक्रत रच प्रोच्यते तद इत्थम उक्थम अथप प्रत्यक्षक्रता मध्यम पुरुषयोगाहा त्वम इती चैतेन सर्वनाम्ना इती प्रत्यक्षक्रताम लक्षणम इत्थम उझ्यते मध्यम पुरुषेन सैम्युक्ताह याह रिचह संती ताह प्रत्यक्षक्रताह इतिग्ये याह त्वम इती अत्र सर्वनाम युक्ताह अपिरिचह प्रत्यक्षक्रताह भवंती तदर्थम अत्र उदाहरणं प्रदर्शयति तदपश्यामह प्रत्यक्षक्रताम उदाहरणं त्वमिंद्र बलाधधि सहसो जाता ओजसाह त्वम व्रिशन व्रिशेदसि इति अत्र त्वम इति पश्यंतु हे इंद्र त्वं बलाद अधि जाता हा स्वखीय बलेन इंद्रत्वं प्राप्ता हा इती सर्वाह अपी रिचहा अत्रन व्याख्यायते मया के वलं परिज्ञानार्थं कतिपय रिचहा अत्र उदाहरता हाँ अन्यदेकं उदाहरणं विन इंद्र मृधो जही नीचायच्छ पृतन्यतः यो अस्मांग अभिदासत्यधरं गमया तमाह। अन्यदेकं विशिष्टं यो जही यती यास्काह। अत्रे परोक्षम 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 इत्यस्पिन विशये दुर्गाचार्य हावदती परत्यक्षम नाम अक्षिगोचरम परोक्षम नाम अक्षिभ्याम परम इती विशदेगती। उदाहर नार्थं मंत्राहात्र प्रस्तोयते, माचिदन्यत् विशंसते इती, इन्द्रादन्यत् किमपी मास्तुवते, इती, पुनहा कन्वा अभिप्रगायत हे रित्विजह कन्वाह यागे प्रभूतस्तुतिम कुरुत इति उपप्रेत कुषिकाश्चेत यद्धम कुषिकाह हे रित्विजह आगच्छत इंद्रम शत्रम मारितवान इति जानी इध्धम इति प्रत्यक्षक्रताह स्तोतारह इत्यत्र उदाहरणं प्रस्तुतं अथ त्रिविधा सुरिक्षु अंतिमं आध्यात्मिक्या रिचाह तद्विशये पश्यामाः अथाध्यात्मिक्य उत्तम पुरुष योगाह अहमिती चैतेन सर्वनामना इती अहमिती सर्वनामना उत्तम पुरुषेन युक्ताह याह रिचाह संथी ताह अध्यात्मिक्या इती येयाह उदाहरणत्वेन अध्रसूत्रत्रयम उल्लिखती तद्यधा यथैत दिंद्रो वैकुंथाह लवसूक्तम वागाम्भिनियम इती तद्विशये क्रमशह एकेइकं पश्यामः इंद्रवैकुंथ सूक्तम लवसूक्तम वागाम्भिनिय सूक्तम इती सूक्तत्रयम उदाहरणार्थम यास्केन अत्रप्रस्तुतम अत्रयत प्रस्तुतं तदेव आध्यात्मिक्याह रिचाह संती इती नबोध्यं बहवसंती अत्र उदाहरणाम आत्रम अत्र सुक्तत्रयं प्रस्तुतं इती अवगच्छंतु इंद्रवैकुंठ सुक्ते पश्यंतु अहम भुवं वसुनहा पूर्व्यस पतिही इती अत्र अहम इती शब्दह अर्तते अहम इंद्रहा वसुनहा धनस्य मुख्याह पतिही स्वामी अभवं इती संग्रहेन अर्था लवसुक्ते इतिवा इतिमे मनो गामश्वं सनुयामिती कुवित सोमस्यापामिती कुवित बहुवारं सोमं पीतवानस्मी अतह यजमानाय अर्थात ममस्तोत्रम कुरुवते यजमानाय गाम अश्वंच प्रतास्यामी इत्येवं प्रकारेण मम मनहा वर्तते इती इंद्रह अत्रापि गामश्टुम् सनुयाम अहम सनुयाम इत्यत्र येयम वागाम भणिय शोक्ते अहम रुद्रे भिही पसुभिस्चारामी इति अहं सुक्तस्य द्रष्ट्री, सच्चित सुखात्म रूपस्य, परमात्पना दादात्म्यम अनुभवंती, वच्मी, यतु रुद्रेभिही रुद्रेही ही एकादश रुद्रेही इत्यर्था, तदात्मना अहं चरामी इति, एवं उत्तरत्रापी योज्यम, तरित्थं परोक्षक्रताहा प्रत्यक्षक्रतास्च मंत्राहा भू इश्ठाहा अल्पषाा आध्यात्मिकाहा इती परोक्षक्रताहा प्रत्यक्षक्रताश्च मंत्राहा वेदे बहवाह संती सर्वत्र उपलभ्यते बहु उपलभ्यते किन्तु आध्यात्मिकाहा मंत्राहा अल्पाहा संती न्यूनाहा संती इति स्वयम यास्काहा वरती तदित्थम यास्क महर्षिना मुख्य रूपेन प्रतिपाधितं वृचाम त्रैविध्यं एत दतिरिक्ततया केवलस्तुतिही आशीरवादाहा निंदा शपथाभिशापहा तत्त ज्यान विचिकित्सा विलापहा प्रशमसा इति नैके प्रभेदाहा मंत्राणाम निरूपि अत्र रिचाम त्रैविध्ये यल लक्षणं प्रतिपाधितं तत्त्रावी आक्षेप समाधानादी रूपेन बहवः विशयाहा चर्चिताहा भवन्ति वैदिक विद्वत समाजे एतत संप्रदाये अत्र अंते यासक महर्षिह कथयती एवं उच्चावचैर अभिप्रायेही रिशी नाम मंत्र द्रिश्टयो भवन्ति इति एवं प्रकारेण अर्थात उच्चावचैही अभिप्रायेही अनेक विधैही अभिप्रायेही रिशी नाम मंत्र दर्शनानी भवन्ति इति अत्र रिशयह मंत्राणाम द्रष्टारह भवंदी नतुतेशाम मंत्राणाम करतारह इत्यपि अभिप्रायह मर्शी यास्केन प्रतिपादितं। तदिथं अत्र रिचाम त्रैविध्य विशये अस्माभिही किन्चित यथामती शुरुतं। अग्रे, इतोपी, अस्पिन विशये, इथा समयम, चर्चाम, कुर्माह, सर्वेभ्याह, धन्यवादाह.